नमस्कार आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ट्रीगर्स को यूज करना सीखेंगे MySQL में ट्रीगर्स कैसे बनाते हैं कैसे यूज करते हैं मैं हूँ रवी कुमार लेक्चरर कंप्यूटर साइंस GPC डूंगरपूर तो ट्रीगर्स क्या होते हैं पहले हम यह देखेंगे ट्रीगर्स स्टोर्ड प्रोग्राम्स होते हैं MySQL के अंदर स्टोर रहते हैं यह प्रोग्राम्स और जब कभी कोई टेबल है उसमें कोई एक्षन हम लेते हैं जैसे डेटा इंसर्ट करते हैं या डेटा को डिलीट करते हैं या data को update करते हैं तो triggers अपने आप swim execute हो जाते हैं जैसे कि नाम से बता चल रहा है trigger तो triggers कुछ नहीं है simply programs है जो MySQL में store रहते हैं और जब हम कोई action लेते हैं table पर जैसे insert करते हैं delete करते हैं अपडेट करते हैं तो ये अपने आप execute हो जाते हैं जैसे कि application में हम apply कर रहे हैं table पर insert, update, delete तो insert करेंगे तो insert trigger है वो execute हो जाएगा अपडेट करेंगे तो update trigger execute हो जाएगा वो delete करेंगे तो delete trigger execute हो जाएगा तो triggers को हम call नहीं करते हैं triggers को call करने की जरूरत नहीं होती है जब भी हम dml statements हम data manipulation statements और data definition language ddl और dml पढ़ चुके हैं तो जब dml statements होते हैं data manipulation language statements होते हैं जैसे हमने देखा है याँ पर insert, update, delete तो ये जब perform होते हैं तो trigger अपने आप execute हो जाते हैं triggers हैं उनको हम mainly दो classes में divide कर सकते हैं row level trigger और statement level trigger row level trigger में क्या होता है कि जब प्रते एक row में update, delete या insert होता है तब row level trigger execute होता है और statement level trigger में प्रते एक SQL statement execute होता है उसके लिए statement level trigger execute होता है लेकिन MySQL है वो only row level trigger को सपोर्ट करता है ये statement level trigger को सपोर्ट नहीं करता है अब हम देखते हैं कि कैसे हम manage करते हैं triggers को कौन-कौन से types हैं इनकी create triggers ये describe करता है कि हम MySQL के अंदर एक trigger को कैसे create करेंगे drop triggers इसके अंदर हम trigger को drop कैसे करेंगे वो है create a before insert trigger इसके अंदर before insert trigger है उसको कैसे maintain करेंगे after insert trigger इसके अंदर क्या होता है कि जब table के अंदर कुछ data insert करते हैं तो उसके बाद में कोई process होती है को action लिया जाता है before update इसमें जब table को update करेंगे उससे पहले कोई action लेना है table पर after update trigger इसमें table को update कर दिया उसके बाद में कुछ action लेना है before delete इसमें table में से data delete करते हैं उससे पहले क्या action लेना है after delete trigger यह describe परता है कि delete कर दिया data को उसके बाद में क्या action लेना है तो triggers की help से हम data की consistency है validation है यह सारी चीज़े बना के रख सकते हैं तो trigger क्या होता है एक stored procedure होता है database के अंदर जो automatically call होता है जब कोई special event अकर होती है database में जैसे example के लिए एक trigger call होगा जब कोई row insert होगी database के अंदर या फिर कोई column update हो सकता है create trigger statement create करता है new trigger इसका syntax कुछी इस तरह से होता है create trigger फिर trigger का name अब trigger किस type का है before, after दो type होते हैं या तो जो SQL query run कर रहे हैं आक्सन ले रहे हैं उससे पहले चलेगा या उसके बाद में before, after फिर उसके बाद में query is कौन कौन सी, dml में तीन तरह की पड़ी है हमने insert, update, delete कौन से एक्सन के साथ में करवाना है इसको काम को on फिर table name कौन सी table पर लगा रहे हैं फिर किसलिए लगा रहे हैं हर एक row के लिए for each row और फिर trigger की body कि हमें काम क्या करवाना है तो उपर वाला जो syntax देखा हमने जैसे उसमें था trigger का name तो create trigger के बाद में create का name हम देंगे और create और trigger है यह दुनों क्या keyword है create तो हम पहले भी देख चुके है database create किया है, table create किया है जब database create करना तो create database और database का name जब table create करनी है तो create table और table का name वो यहाँ पर trigger क्रियेट कर रहे है तो create trigger और trigger का name simple है जैसे table का name था database का name था वैसे क्या रहेगा इसका name भी unique रहेगा ऐसे नहीं है कि एक नाम से दू trigger मना दिये वो तो हम हर जगा पढ़ रहे हैं ना प्रोग्रामिंग कर रहे हैं वाँ भी पढ़ रहे हैं क्योंकि जब एक से जब funcin है उसका भी नाम unique होता है table का भी, database का bskin ट्रीगर का भी क्योंकि जब एक से जादा trigger हो गया चायए database हो गया table हो गया या function हो गया उनके नाम एक ही देदेंगे तो फिर confusion होगा ना उसको call करने में इसलिए variables वगरे सबके नाम unique ही रखते हैं trigger का जो action है वो हमें बताना है कि before होगा कि after तो before और after क्या करएगा अगर before हम काम में ले रहे हैं तो जब row के अंदर modification होगा तो उससे पहले call होगा trigger और after कर रहे हैं तो row के अंदर modification होगा उसके बाद में call होता है उसके बाद में specify करते हैं कि कौन सी operation activate करेगी trigger को कि insert करते time activate करना है या update के time करना है या delete के time जो भी हमारी need है आएशेकता है उसके हिसाब से हम use करेंगे कई बार data insert कर रहे हैं उससे पहले ही table के अंदर कुछ action लेना होता है या उसके just बाद में लेना होता है तो हम insert यूज करेंगे insert के साथ में यूज करेंगे कई बार update करते हैं या delete करते हैं उस time पर अब name specify करने के बाद में name specify करेंगे trigger का और finally statements कि trigger काम क्या करेंगा trigger execute तो हो रहा है लेकिन trigger से करवाना क्या काम है तो वो statements हम लिखेंगे specify करेंगे और अगर multiple statements execute कराने है तो begin और end इनके बीच में लिखेंगे उनको तो trigger की जो body है वो access करेगी values of the column being affected by the dml statement जो data manipulation statements है insert, update और delete उनसे जो affect हुई है values column में उनको access करेगी trigger की body अब बीफोर और आप्टर है dml तो जो query हमारी run हुई है उससे पहले, query run होने से पहले वाली बीफोर वाली जो values है उनको यूज करना है तो हम काम में लेंगे old keyword और query run हो गई, modification हो गया उसके बाद वाल लेनी है तो new जैसे example के लिए हमने update किया column description trigger body में और हम access कर रहे है value of description before the update तो before के साथ में old और new value के साथ में new निच्चे एक table है वाले साथ में उसमें देखेंगे हम कैसे काम में लेते हैं trigger किस type का है event और फिर old और new तो trigger event अगर insert है तो insert के अंदर तो क्या होता है नया data insert करते है और पहले क्या रहता है कुछ रहता ही नहीं है तो old के अंदर तो क्या हो जाएगा no, कुछ रहेगा है नहीं और new में रहेगा update, उपडेट में जो existing data है उसको कर रहे है हम update इसका अब लब old data भी है उसमें new भी है और delete delete के अंदर पहले से कुछ data था उसको delete कर दिया तो delete करने बाद तो कुछ हाई नहीं तो new data तो कुछ रहेगा है नहीं old में रहेगा अब कुछ examples है हम समझते है mysql triggers को हमने एक students नाम से हमने एक table बनाई तो table बनाना हमने पहले सीख लिया था create table टेबल का name क्या है students फिर bracket में जो attribute है column है उसका name और उसका type तो id integer type कि रहेगी और auto increment ले लिया हमने और इसको primary की बना दिया अब primary की गा में बताया कि एक तो इसकी value null नहीं हो सकती और दूसरा ये unique रहेगी फिर first name इसको हमने लिख दिया note null ये blank नहीं रह सकता last name ये भी note null फिर student के तीन subjects हैं उनके marks लेंगे subject 1, 2, 3 के marks फिर total marks और फिर percentage marks उसके बाद में हम create करेंगे एक trigger तो create trigger का नाम दे दिया हमने student marks और इसको कामें ले रहे हैं before और किसके साथ है insert के साथ में on table का नाम क्या है students for each row अब trigger की body trigger में करना क्या है तो trigger में हम क्या कर रहे हैं तीनो subjects के जो marks है उनको enter करने से पहले ही हम जो total marks है वो calculate कर रहे हैं तीनो subjects के marks को जोड़ कर और फिर percentage भी calculate कर रहे हैं तो जैसे हम data insert करते हैं subject 1,2,3 के marks insert किये तो total और percentage है वो automatically calculate होके table में insert हो जाएगा हमें manually insert करने की ज़रूरत नहीं है तो हम run कराते हैं insert into table का नाम था students values देदी हमने 0 राकेश नाम का लड़का है और तीनो subjects में 80,80,80 marks आई और 0,0 देदी है total or percentage में अब हमने trigger बनाया था वो insert के साथ में बनाया था यहाँ आपकर उपर देख सकते हैं insert के साथ में बनाया था और वो भी before insert जैसे हमने insert query की तो query run कराई हमने और हमने 0,0 दिया total or percentage लेकिन हमने इसके साथ एक trigger attach कर रखा है तो trigger automatically अपना काम करेगा तो हम table में से select करके देखते हैं कि देखे क्या काम किया trigger ने तो select किया अब देखिए जैसे इस table में देख सकते हैं हमने subject 1,2,3 के तो 80,80 marks दिये लेकिन total or percentage हमने 0,0 डाला था लेकिन यह अपने आप total or percentage calculate हो गया है इसमें यह call होगा change होने से पहले तो create trigger before student update बिफोर लेंगे update होने से और किस पर update कर रहे हैं on students table पर for each row अब इसमें insert करेंगे insert into students set action equal to update fast name old.fast name और last name equal to old.fast name तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि हम तो update कर रहे हैं उसमें modify कर रहे हैं fast name last name में लेकिन हमने trigger यह लगा दिया कि हम पुरानी वाली value जीए वो ही रख लेंगे इसके अंदर तो इस trigger में हमने old keyword काम में लिया है दोनों columns के साथ में first name और last name के साथ में जो row affected होगी अब सारे जो triggers है current database में इनको देखने का तरीका होता है show triggers statement show triggers तो update होगी row में students table में और update किया हमने अपने जो क्योरी लगाई है update की update table का name students said last name कुमार और first name जार राकेश था राकेश था उसका last name हमने कुमार कर दिया फिर हमने select करके देखा क्योंकि हमने old काम में लिया था तो हम क्या करेंगे उसमें जब देखेंगे तो वो old वाला ही आएगा नया वाला कुमार नहीं आएगा old जो पहले से लगा रखा था उसमें surname वही आएगा last name जो था अब triggers के advantages क्या क्या है triggers provide another way to check the integrity of data ये एक अलग तरीका हमें provide करते हैं data की integrity को check करने का पहला तरीका तो हो गया integrity का जब हम table create करते हैं उसी time पर note null लगाते हैं उसकी range बताते हैं लेकिन दूसरा इससे भी हम कर सकते हैं trigger से भी trigger handle करता है errors को from the database layer database हमें एक alternative तरीका देते हैं कोई scheduled task है उसको run करनेगा triggers को हम use करते हैं हमें wait करने की ज़रूत नहीं है कोई scheduled event है वो automatically run हो जाएगी before और after change होगा table के अंदर तब triggers है वो useful हो सकते हैं data की auditing करने के लिए उसमें changes होए हैं उन्हें disadvantages भी है triggers के कुछ triggers only extended validation अब वही provide करते हैं सारे validation इससे provide नहीं किये जाते हैं जैसे simple validations है not null, unique, check और foreign की constants तो इसके लिए थो हमें not null, unique यही काम में लेने पड़ेगे ट्रिगर से नहीं कर पाएंगे triggers हैं उनको troubleshoot करना भी बहुत difficult काम है क्योंकि एक तो यह automatically execute होते हैं तो यह क्या होते हैं client का जो application है उसमें visible भी नहीं होते हैं triggers हैं वो overhead काम भड़ा देते हैं MySQL Server का तो students यह थे triggers आज के लिए बस इतना ही thank you